हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल JANI TALKS में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, hp forest gaurd से संबंधित ये हमारी क्लास दसवीं रहेगी। अगर इससे पहले की नौ क्लासें आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं। और हम डिस्कस कर रहे हैं साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्न पंद्रह सौ क्वेश्चन की सीरीज। तो आज की इस वीडियो में हम पचास से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे, उनके एग्ज़ाम में आने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। दोस्तों पहला प्रश्न है, कौन सा कार्बनिक यौगिक सर्वप्रथम संश्लेषित किया गया था? तो दोस्तों जो प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जो कार्बनिक यौगिक पदार्थ बनाया गया था वो था यूरिया। मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था। अगला जो प्रश्न है, सोडियम की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? तो दोस्तों जो सोडियम जो तत्व है उसकी खोज किसने की थी? तो दोस्तों वो की थी हम्फ्री डेवी ने। और सोडियम का जो परमाणु क्रमांक है वो है दोस्तों इलेवन। अगला जो दोस्तों अगला जो मुख्य प्रश्न है वो है, जिन तत्वों की परमाणु संख्या समान परंतु द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं वे कहलाते हैं। तो दोस्तों जिन जो जो एलिमेंट्स होते हैं जिनका जो परमाणु क्रमांक होता है वो समान, लेकिन जो द्रव्यमान होता है, जो मास होता है वो भिन्न होते हैं, उन्हें आइसोटोप्स कहा जाता है। और जिनका जो द्रव्यमान सेम होता है लेकिन परमाणु संख्या भिन्न होती है उन्हें आइसोबार कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, केवर केराटोमलेशिया और जीरोप्थैल्मिया रोग किस विटामिन की कमी के कारण होते हैं? तो दोस्तों ये होते हैं विटामिन ए की कमी के कारण, और विटामिन ए की कमी से रतौंधी भी हो जाती है। अगला जो मुख्य प्रश्न है दोस्तों, टमाटर के फलों का लाल रंग किसके कारण होता है? तो दोस्तों जो टमाटर का लाल रंग होता है वो लाइकोपिन के कारण होता है। अगला प्रश्न है, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन किस परिवार के तत्व हैं? तो दोस्तों ये हेलोजन समूह के तत्व हैं। दोस्तों जो हेलोजन समूह है वो सितारा वर्ग को कहा जाता है पीरियोडिक टेबल में। अगला जो प्रश्न है, बिजली चमकने के कारण हवा में मौजूद ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कुछ भाग किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो दोस्तों बिजली चमकने के कारण और जो हवा में मौजूद ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कुछ भाग नाइट्रोजन ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, संकटावस्था में हमें प्रतिकूल स्थिति से निपटने के लिए कौन सी ग्रंथि मतलब कौन सा जो हार्मोन है वो स्राव निकलता है? तो दोस्तों जो जब हम डर जाते हैं तो हमारे शरीर से एड्रेनालिन हार्मोन निकलता है। अगला जो प्रश्न है, मादा एनोफिलीज मच्छर के मुखांग में चुभने वाले अंग होते हैं। तो दोस्तों जो मच्छर हमें काटता है जिससे मलेरिया फैलता है वो मादा एनोफिलीज मच्छर है, और जो काटने वाला अंग होते हैं उन्हें मैक्सिला और मैंडिबल कहा जाता है। ध्यान रखना है आपको। अगला जो प्रश्न है, परमाणु भट्टियों में भारी जल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो दोस्तों ये किया जाता है मंदक के रूप में, यानी कि मॉडरेटर के रूप में। अगला जो प्रश्न है, गोताखोर समुद्र के अंदर सांस लेने के लिए किन गैसों के मिश्रण का उपयोग करते हैं? तो दोस्तों आपको पता होगा जब भी कोई स्विमर जो होते हैं, गोताखोर जो होते हैं, वो अपने साथ ऑक्सीजन ले जाते हैं, उनमें मिक्सचर होता है, वो हाइड्रो सॉरी हीलियम और ऑक्सीजन का मिक्सचर होता है। अगला जो प्रश्न है, जूल प्रति सेकंड किसका मात्रक है? तो दोस्तों जूल प्रति सेकंड जो है वो शक्ति का मात्रक है, पावर का, जिसे वाट भी कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, फेरेल का नियम हवा के किस भौतिक कार्य से संबंधित है? दोस्तों जो फेरेल का जो नियम है वो दिशा से संबंधित है, यानी कि डायरेक्शन से संबंधित है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, फोबोस और डायोस सॉरी डीमोस होगा यहाँ पे, फोबोस एवं डीमोस किस ग्रह के उपग्रह हैं? तो दोस्तों ये है मंगल ग्रह के उपग्रह और डीमोस जो है वो सबसे छोटा उपग्रह है। अगला जो प्रश्न है, इंजेक्शन देते समय प्रयुक्त जल किस विधि द्वारा तैयार होता है? तो दोस्तों जब इंजेक्शन देते हैं तो जो जल तैयार करते हैं वो आसवन विधि के द्वारा जल तैयार होता है। अगला जो प्रश्न है, गंधक के साथ रबर को गर्म करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो दोस्तों जब गंधक को रबर के साथ गर्म करने की प्रक्रिया होती है उसे वल्कनीकरण यानी कि वल्कनाइजेशन कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, बैक्टीरिया बैक्टीरियोफेज क्या है? तो दोस्तों जो बैक्टीरियोफेज है ये बैक्टीरिया का परजीवी वायरस है। अगला जो प्रश्न है, रेडियो एक्टिविता में बीटा किरणें होती हैं। तो दोस्तों जो रेडियो एक्टिविता होती है उसमें जो बीटा किरणें होती हैं वो ऋण आवेशित होती हैं, यानी कि उन पर नेगेटिव चार्ज होता है। अगला जो प्रश्न है, कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों जो कांच होता है उस पर लिखने के लिए हाइड्रोजन फ्लोराइड अम्ल का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, शुद्ध सोना कितने कैरेट सोने को कहा जाता है? तो दोस्तों जो शुद्ध सोना होता है वो चौबीस कैरेट सोने को कहा जाता है। दोस्तों जो आभूषण वगैरह प्रयोग में लाए जाते हैं वो शुद्ध सोने के नहीं बनाए जाते हैं, उनमें थोड़ी सी मिलावट की जाती है, वो इक्कीस या बाईस कैरेट सोने के बनाए जाते हैं। अगला जो प्रश्न है, किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, ये नियम है। तो दोस्तों ये है ओम्स लॉ, आपने पढ़ा होगा ओम का नियम। अगला जो प्रश्न है, स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है। तो दोस्तों जो स्टार्च होता है उसको माल्टोज में परिवर्तित करने वाले एंजाइम का नाम है एमाइलेज। एमाइलेज जो है वो स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित कर देता है। अगला प्रश्न है, परमाणु घड़ी किस प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है? तो दोस्तों जो परमाणु घड़ी होती है वो पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव पर कार्य करती है, इसके अंतर्गत कार्य करती है जो परमाणु घड़ी होती है पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव। अगला जो प्रश्न है, प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है, ये सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया था? तो दोस्तों ये किया था प्रसिद्ध भौतिकी वैज्ञानिक आइंस्टीन ने। उन्होंने एक फॉर्मूला भी दिया था, E is equal to M C square. अगला जो प्रश्न है, आग लगाने वाला नापाम बम में आग उत्पन्न करने वाला मुख्य पदार्थ है। तो दोस्तों जो आग उत्पन्न करता है नापाम बम में वो है नेफ्थे नेफ्थेनेट पामिटेट, नेफ्थेनेट पामिटेट। अगला जो प्रश्न है, हवाई जहाज़ को बनाने में कौन सा फाइबर का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों जो हवाई जहाज़ बनाए जाते हैं उनको बनाने में कार्बन फाइबर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, जल के प्रवाह में कौन सा नियम लागू होता है? तो दोस्तों जल के प्रवाह में बर्नौली का नियम लागू होता है, आपने पढ़ा होगा बर्नौलीज थ्योरम। अगला प्रश्न है, वायु में ध्वनि का वेग किस अवस्था में बढ़ जाता है? तो दोस्तों जो जब आर्द्रता बढ़ जाती है तब वायु में ध्वनि का जो वेग है वो बढ़ जाता है, जो ह्यूमिडिटी जब बढ़ जाती है। अगला प्रश्न है, आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? तो दोस्तों आंखों में जो आंसू आते हैं हमारे, उसमें लाइसोजाइम एंजाइम होता है जिससे जो बैक्टीरिया है वो मर जाते हैं। अगला प्रश्न है, परमाणु रिएक्टर तथा परमाणु बम में मूल अंतर क्या है? तो दोस्तों जो परमाणु रिएक्टर है उसमें परमाणु जो श्रृंखला है अभिक्रिया चेन रिएक्शन नियंत्रित करती है, जबकि जो परमाणु बम है वो अनियंत्रित होता है। उसमें जो श्रृंखला होती है, जो परमाणु रिएक्टर होता है उसमें नियंत्रित होती है और उसमें जो होती है अनियंत्रित होती है। अगला जो प्रश्न है, किसी वस्तु का वेग दोगुना करने से उसकी गतिज ऊर्जा कितनी हो जाती है? तो दोस्तों उसकी जो गतिज ऊर्जा है वो चार गुनी हो जाती है अगर उसका जो वेग है दोगुना कर दिया जाए। अगला प्रश्न है, किसकी कमी के कारण बर्फ पर चलना कठिन होता है? तो दोस्तों घर्षण की कमी के कारण बर्फ पर चलना कठिन होता है। इसी कारण दोस्तों हम बर्फ पर फिसलते हैं, घर्षण की कमी के कारण, ड्यू टू लॉ ऑफ फ्रिक्शन। अगला प्रश्न है, झील में फेंके हुए पत्थर के डूबने पर उत्क्षेप बल का क्या होता है? दोस्तों वो जो होता है वो नियत रहता है, यानी कि एक समान रहता है। अगला जो प्रश्न है, बिजली के बल्ब में फिलामेंट से कांच तक ऊष्मा किस विधि से संचरित होती है? तो दोस्तों जो बिजली का जो बिजली के जो बल्ब में फिलामेंट होता है वो उस तक जो जो कांच होती है उस पर जो ऊष्मा होती है वो विकिरण के माध्यम से संचारित होती है, रेडिएशन। अगला जो प्रश्न है, अगर वायुमंडल ना होता तो दिन की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ता? दोस्तों अगर वायुमंडल नहीं होता तो जो दिन की लंबाई है वो कम हो जाती। अगला जो प्रश्न है, किसके कारण खुले में रखा दूध कुछ देर बाद खट्टा हो जाता है? तो दोस्तों आपको पता होगा दूध में जो लैक्टिक अम्ल हो बन जाता है तो दूध खट्टा हो जाता है और जो दही है वो लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण जमता है। अगला प्रश्न है, अभ्रक जिसे माइका कहा जाता है ऊष्मा और विद्युत के लिए क्रमशः सुचालक, कुचालक या फिर दोनों, कई बार कभी कंडक्टर कभी वो पकड़ लेता है और कभी नहीं। अगला जो प्रश्न है, जब दो हल्के नाभिक मिलकर भारी नाभिक की रचना करते हैं तो उनमें कौन सी प्रक्रिया होती है? तो दोस्तों जब हल्के नाभिक दो मिलकर भारी नाभिक की रचना करते हैं तो नाभिकीय संलयन कहते हैं। जैसे हाइड्रोजन के जो दो अणु हैं वो मिलकर हीलियम की रचना करते हैं। अगला जो प्रश्न है, पृथ्वी से पलायन वेग का मान कितना है? ये है दोस्तों ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर पर सेकंड। मैंने पहली वीडियो में भी बताया था कि पलायन वेग क्या होता है, अब बताने की ज़रूरत नहीं है।
अगला प्रश्न है, अत्यंत निम्न ताप पर भौतिकी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों लो, बिल्कुल लो टेम्परेचर पर जब अध्ययन किया जाता है तो उसको क्रायोजेनिक्स कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, किसी तारे का रंग किससे निर्धारित होता है? दोस्तों तारे का रंग तारे के ताप से निर्धारित होता है, तारे के टेम्परेचर से। अगला जो प्रश्न है, रासायनिक दृष्टि से भारी जल क्या है? दोस्तों पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, जो भारी जल होता है वो ड्यूटेरियम ऑक्साइड को कहा जाता है और जो ड्यूटेरियम है वो हाइड्रोजन का समस्थानिक है। अगला जो प्रश्न है, हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैसों की बाह्य कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो दोस्तों जो हीलियम जो हीलियम गैस है उसके जो बाहरी कोश है उसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और बाकी की सभी गैसों, जो बाकी सभी गैसें हैं उनमें आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे नियॉन, आर्गन वगैरह। अगला जो प्रश्न है, हीरा और ग्रेफाइट किसके अपरूप हैं? तो दोस्तों जो हीरा और ग्रेफाइट है ये कार्बन के अपरूप हैं और जो कार्बन है उसका जो एटॉमिक नंबर है वो सिक्स है। अगला जो प्रश्न है, किस गैस में सड़े अंडों की गंध आती है? तो दोस्तों हाइड्रोजन सल्फाइड गैस से सड़े अंडों की गंध आती है। अगला प्रश्न है, न्यूरॉन किसकी इकाई का नाम है? तो दोस्तों जो हमारी तंत्रिका कोशिका होती है, जो तंत्रिका तंत्र होता है, उसकी इकाई का नाम है न्यूरॉन। और जो नेफ्रॉन है वो जो वृक्क, हमारा जो नेफ्रॉन है, डायलिसिस आपने सुना होगा, उसकी इकाई का नाम है। अगला जो प्रश्न है, लौंग के तेल का प्रमुख घटक जो दांत का दर्द दूर कर, दूर करने में प्रयुक्त होता है। तो दोस्तों जो लौंग का तेल होता है उसमें एक प्रमुख घटक पाया जाता है जिससे दांतों का दर्द दूर हो जाता है, उसे यूरेनॉल कहा जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।